ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको भगवान शिव जी के अत्यंत सरल लेकिन महाशक्तिशाली सर्व रोग नाशक महामंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। इस मंत्र में हर प्रकार के जटिल, असाध्य और जीर्ण रोगों से मुक्ति पाने की शक्ति है। और इस महामंत्र की खास बात यह है कि इसका उच्चारण इतना सरल और आसान है कि जिन लोगों को ठीक से संस्कृत या हिंदी बोलनी नहीं आती है, वह लोग भी इस मंत्र को बोलकर हर प्रकार के रोगों से मुक्ति पा सकते हैं। इस संकट से भरे महामारी के काल में यह मंत्र बहुत फायदेमंद साबित होगा, इसमें कोई भी शंका नहीं है। इस महामंत्र को अष्टाक्षर महामृत्युंजय मंत्र भी कहा जाता है और इस मंत्र में ह्रीम इस माया बीज का इस्तेमाल किया गया है। अत्यंत गंभीर रोगों से पीड़ित लोगों के लिए यह मंत्र बहुत लाभदायक साबित होगा। अब मैं आपको इस मंत्र के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ। इस मंत्र की जानकारी हमने पहली बार सन 2013 में हमारी साइट पर दी थी और अनगिनत लोगों ने इस मंत्र की शक्ति का लाभ उठाया है। इसीलिए इस मंत्र को एक आजमाया हुआ रोग नाशक मंत्र भी कहा जा सकता है। इस मंत्र को बोलने के लिए विशेष पूजा विधि की आवश्यकता नहीं है। दिशा, आसन, माला इत्यादि का भी बंधन नहीं है। मंत्र जाप करने के पूर्व शिवजी अपने हृदय में बसे हैं ऐसा ध्यान लगाकर इस मंत्र का जाप करना है। मंत्र का वाचिक या मानसिक जाप किया जा सकता है। इस मंत्र का जाप किसी भी दिन शुरू किया जा सकता है और कुछ ही दिनों में यह मंत्र प्रचंड ऊर्जा निर्माण करने लगेगा। और जब 8 लाख मंत्र जाप पूरे होंगे तब भयंकर ऊर्जा का निर्माण होगा।
मंत्र छोटा सा होने के कारण यह संख्या जल्द पूरी हो सकती है, लेकिन यह उचित होगा कि साधक मंत्र की गिनती ना करे, सिर्फ शिवजी पर ध्यान लगाकर मंत्र जाप करे। मंत्र का जाप उठते बैठते, सोते जागते, काम करते वक्त जितना चाहे उतना कर सकता है। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ह्रीं ओम नमः शिवाय। ह्रीं। मंत्र फिर से सुनिए। ह्रीं ओम नमः शिवाय। ह्रीं। मंत्र फिर से सुनिए। ह्रीं ओम नमः शिवाय। ह्रीं। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।